नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि ये सेंटर ऑफ मास से रिलेटेड है और एक प्लेट दिया गया है, यूनिफॉर्म प्लेट है, जिसमें से कुछ पार्ट जो है वो काट दिया गया है। अब बताना है कि जो रिमेनिंग पार्ट है उसका सेंटर ऑफ मास कहाँ है। कहा गया the coordinates of centre of mass of a uniform flag shaped lamina. यहाँ पर ये लैमिना का मतलब हो गया एक प्लेट है, ऐसा दिखाया गया फ्लैग शेप का, thin plate of mass 4 kg, उस प्लेट का मास है 4 kg, है ना। कहा गया the coordinates of the same are shown in figure. तो इनके पॉइंट्स जो हैं या कह सकते हैं कि जो कॉर्नर्स हैं उनका कोऑर्डिनेट्स भी दिखाए गए हैं। तो हमें बताना है कि जो प्लेट है इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पर होगा। तो मैं ऐसा कर सकता हूँ कि ये जो प्लेट है इसको दो पार्ट में डिवाइड कर देता हूँ, है ना। एक पार्ट जो है ये ऊपर है और एक पार्ट नीचे है, दो प्लेट हो गए और ये दोनों देखेंगे आप कि आइडेंटिकल बनेंगे। एक्चुअली में इस प्लेट का जो टोटल एरिया है वो कितना आएगा देखेंगे, ये हाइट दिया गया है 3, ये हाइट है 3 और यहाँ पर ये हाइट है 2, यहाँ से यहाँ तक का हाइट है 2, ये जो विड्थ है ये हो गया 1। तो अगर इसका एरिया निकालेंगे तो 2 × 1 यानी कि 2 मीटर स्क्वायर। ऊपर वाले का भी इतना ही आएगा। देखेंगे यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ है वो है 2, ये एक्स कोऑर्डिनेट बता रहा है, ये लेंथ है 2 और ये जो थिकनेस है ये है 1। तो 2 × 1, इसका भी एरिया 2 मीटर स्क्वायर, इसका भी एरिया 2 मीटर स्क्वायर, यानी दोनों का एरिया इक्वल है, दोनों का मास इक्वल हो जाएगा, है ना। तो टोटल मास दिया गया है 4 kg। तो ये जो दो प्लेट्स हैं इनका एक का मास होगा 2 kg, है ना। इसमें मैं इसका मास 2 kg रख सकता हूँ इसके सेंटर ऑफ मास पर, जो कि इसके ज्योमेट्रिकल सेंटर पर होगा। इसका ज्योमेट्रिकल सेंटर का कोऑर्डिनेट लिखा जा सकता है एक्स कोऑर्डिनेट इसके बीच में 0.5 और वाई कोऑर्डिनेट इसके बीच में 2 का आधा यानी कि 1। ये इसके सेंटर ऑफ मास का कोऑर्डिनेट हो गया। ऊपर वाला जो प्लेट है उसका सेंटर ऑफ मास कहीं यहाँ पर होगा, जिसका एक्स कोऑर्डिनेट 2 का आधा यानी कि 1 होगा, और वाई कोऑर्डिनेट निकालेंगे तो ये 2 और इसका 1 का आधा 0.5, तो 2.5 हो जाएगा इसका वाई कोऑर्डिनेट। ठीक, तो अब हमें क्या करना है, ऐसा मान सकते हैं कि दो छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, एक पार्टिकल यहाँ पर रखा गया है और ये वाला पार्टिकल यहाँ पर रखा गया है। तो दोनों को मिला करके जो कंबाइंड सिस्टम बनेगा उसका सेंटर ऑफ मास का एक्स कोऑर्डिनेट अगर लोकेट करना हो तो हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे m1x1 plus m2 x2 divided by m1 plus m2, है ना। तो इसका मास देखेंगे 2 kg है और इसका सेंटर ऑफ मास का x coordinate 0.5 plus ऊपर वाले का मास 2 kg और उसका x coordinate है 1, ठीक, divided by m1 plus m2, है ना। तो ये देखेंगे कि ये 2 इंटू 0.5 ये हो गया 1 प्लस 2, 3 डिवाइडेड बाई 4 यानी कि 0.75 मीटर आ गया। उसी तरह से सेंटर ऑफ मास का y coordinate निकालना हो तो यूज करेंगे formula m1 y1 plus m2 y2 divided by m1 plus m2। इसका मास रखेंगे 2 kg और इसका y coordinate जो है वो आएगा 1, है ना, प्लस ऊपर वाले का मास 2 और उसका y coordinate है 2.5 डिवाइडेड बाई m1 plus m2। तो ये देखेंगे 2 और ये है 5 यानी कि 7/4, 7/4 हो गया, जो कि आएगा 1.75 मीटर। तो x coordinate 0.75, y coordinate 1.75, ऐसा देखेंगे फोर्थ ऑप्शन में दिया गया है। फोर्थ ऑप्शन में x coordinate 0.75 है और y coordinate 1.75 है।